चीज होती है जिसके बिना एक कदम भी चलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है। अगर बात कही जाए उत्तर प्रदेश के बारे में तो उत्तर प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री yogendra_upadhyay जी उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को वन ट्रिलियन ले जाने के लिए लगातार शिक्षा में नई-नई योजनाओं को लागू करने के लिए नई-नई योजनाएँ बना रहे हैं कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाया जाए और पिछड़े जिलों में विश्वविद्यालय खोलने की योजनाएँ बनाई जा रही है, जहाँ पर उत्तर प्रदेश के जो छात्र और छात्राओं के बारे में बातचीत कही जाए तो जो अपने राज्य को, अपने जिले को और अपने देश को छोड़ के दूसरे देश में, दूसरे राज्य में शिक्षा ग्रहण करने जाते हैं, उच्च शिक्षा ग्रहण करने जाते हैं अपना भविष्य बनाने के लिए, अब उन्हें नहीं जाना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश में अपने ही जिले में रहकर वो शिक्षा ग्रहण कर पाएँगे। और ना सिर्फ उत्तर प्रदेश के ही छात्र छात्राएँ बल्कि बाहर से भी छात्र छात्राएँ यानी कि विदेशी छात्र छात्राएँ भी अब उत्तर प्रदेश में उच्च शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। तो इन सभी मुद्दों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मंत्री yogendra_upadhyay जी मौजूद हैं। बातचीत करेंगे इस मामले पर। सबसे पहले सर आपका tv24 पर स्वागत है।
नमस्कार।
सर, सीधा सवाल वही करेंगे कि वो कौन-कौन से पिछड़े जिले हैं जहाँ पर आप विश्वविद्यालय बनाने की तैयारियों में लगे हुए हैं और बीते दिन आपने इस मामले पर बैठक भी की है।
ऐसा है कि माननीय योगी जी के पहले कार्यकाल में बिगड़ी हुई शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाया गया और दूसरे कार्यकाल में संकल्प लिया गया था कि जो असेवित मंडल है जहाँ सरकारी विश्वविद्यालय नहीं है। बड़े आश्चर्य की बात है कि देश की आज़ादी को सत्तर साल हो गए, लेकिन उत्तर प्रदेश, प्रदेश जैसे राज्य में छह मंडल ऐसे थे अट्ठारह में जिनमें एक भी सरकारी विश्वविद्यालय नहीं था। तो वहाँ सरकारी विश्वविद्यालय खोले जाएँ और दूसरा शिक्षा के प्रसार और प्रचार के लिए उत्तर प्रदेश को शिक्षा का हब बनाने के लिए निजी विश्वविद्यालय को आमंत्रित किया जाए, उनको प्रमोट किया जाए। तो छह सरकारी विश्वविद्यालय छह मंडलों में तो स्थापित हो गए हैं, या तो निर्माणाधीन है या प्रारंभ हो चुके हैं। यह पहला संकल्प योगी जी का पूरा हुआ और हर उत्तर प्रदेश में विश्वविद्यालय के शिक्षा के प्रसार के लिए लगभग 25 निजी विश्वविद्यालय को एलओपी या एलओआई मिल चुकी है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के ख्याति प्राप्त विश्वविद्यालय भी शामिल हैं। इससे ऐसा होगा कि न सिर्फ उत्तर प्रदेश में शिक्षा की गुणवत्ता होगी, बल्कि उच्च शिक्षा अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति के पास भी पहुंचेगी। इसी के अंतर्गत योगी जी ने एक निर्णय और लिया है कि हर जिले में उच्च शिक्षा अंतिम छोर तक पहुँचे, इसलिए आज हर जिले में एक निजी विश्वविद्यालय अवश्य हो और उसके लिए हम लोग नई नीति बना रहे हैं जो असेवित ज़िले हैं वहाँ पर उनको प्रायोजक संस्थाओं को जो खोलना चाहते हैं विश्वविद्यालय, उनको इंसेंटिव्स मिले, प्रमोट प्रमोट कर, करने के लिए कुछ नीतियाँ ऐसी बने जिससे कि वो आकर्षित हो और वहाँ पर भी विश्वविद्यालय खुलें। इस तरह यह ये योजना है उत्तर प्रदेश सरकार की, योगी जी सरकार की।
ठीक है। अ, सर एक और आपसे सवाल करना चाहूँगी कि जैसे कि अभी आपने एजुकेशन को लेकर बताया कि उन जिलों में खोला जा रहा है, अ, योगी सरकार क्या कुछ शिक्षा को लेकर नीति सोच रही है, क्या कुछ योजनाएँ बना रही है, लेकिन अ, सर बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। शिक्षा जाहिर सी बात है ग्रहण लोग करते हैं कामयाबी पाने के लिए, लेकिन सबसे पहला छात्र और छात्राओं के मन में सवाल यही होता है और कोशिश होती है और ख्वाहिश होती है कि पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद रोजगार मिले, लेकिन रोजगार बहुत कम मिल रहा है युवाओं को। पढ़े पढ़े लिखे लिखे युवाओं घर में बैठ रहे हैं, कुछ आत्महत्या कर ले रहे हैं, कुछ बहुत ज़्यादा निराश होकर बैठे हैं। इस पर कुछ ऐसी एजुकेशन लाई जाए जिसपे कि कोई भी बच्चा बेरोजगार ना हो, उच्च शिक्षा तो ग्रहण कर रहा है पर उच्च शिक्षा के साथ साथ रोजगार भी उसको मिले। इसको लेकर शिक्षा विभाग क्या कुछ सोच रहा है?
देखिए, एनईपी जो आई है 2020, उसमें सीधा जुड़ा हुआ है कि शिक्षा को संस्कार से जोड़ना, शिक्षा को रोजगार से जोड़ना और शिक्षा को तकनीक से जोड़ना। जब शिक्षा रोजगार और तकनीक से जुड़ेगी तो निश्चित रूप से रोजगार परक छात्र बाहर आएँगे। अब जब शिक्षा को हम रोजगार से जोड़ रहे हैं तो जो भी रोजगार होते हैं आम जीवन से लेकर हाई लेवल तक के, उन सब की शिक्षा अब शिक्षा शिक्षा क्षेत्रों में दी जा रही है। जब वहाँ से व्यक्ति निकल रहा है, ग्रेजुएशन कर रहा है, तो एक स्किल भी लेकर निकल रहा है, जैसे प्लम्बर का है, बढ़ई का है, ट्रेड उसका टूरिस्ट ट्रेड का, किसी का भी वो एक कोर्स लेके निकलेगा उसके साथ, तो वो कहीं ना कहीं वहाँ पर अपने रोजगार को प्राप्त कर लेगा। दूसरा, रोजगार मिलना और रोजगार दिलाने वाला बनना, ये दोनों बड़ा अंतर है। तो रोजगार दिलाने वाली शिक्षा दी जा रही है कि ऐसा उसको बनाया जाए छात्र को कि वो अपना रोजगार खोले और रोजगार दिला सके लोगों को। तो इस ओर कदम है। अब हमने शिक्षण, मैंने बताया आपको 22 से 25 लगभग एलओपी या एलओआई मिल चुकी है। इसका मतलब वहाँ पर टीचर्स भी नियुक्त हुए होंगे, क्लर्क भी नियुक्त हुए होंगे, वहाँ पर चपरासी भी नियुक्त हुए होंगे, वहाँ पर आसपास कैंटीन और अन्य सुविधाओं के लिए भी संसाधन जुटे होंगे। यह भी रोजगार का एक माध्यम है। एक रोजगार होता है प्रत्यक्ष रोजगार, एक अप्रत्यक्ष रोजगार। तो शिक्षा संस्थाएँ जब व्यापक रूप से खुलेंगी तो अप्रत्यक्ष रोजगार भी मिलेंगे, सीधे प्रत्यक्ष रोजगार भी मिलेंगे और रोजगार देने वाले छात्र वहाँ से निकला करेंगे।
ठीक है। अ, सर जिन जिलों में विश्वविद्यालय खोलने की तैयारी चल रही है, अ, क्या कुछ अलग वहाँ पर व्यवस्थाएँ होंगी जो विश्वविद्यालय हर जगह जहाँ भी है थोड़ा सा अलग हटके हो और कुछ नया एक्स्ट्रा स्टूडेंट्स को अ, सीखने को और देखने को मिले?
देखिए, जो जिस डिस्ट्रिक्ट में होगा उदाहरण के तौर पर यदि कोई अलीगढ़ में खुलता है अपना आसपास किसी ज़िले में, अलीगढ़ में हार्डवेयर का बहुत बड़ा काम है, ताले वगैरह बनते हैं, इनकी स्किल को सिखाने वाला भी वहाँ कोर्स होगा, जिससे कि वहाँ का छात्र उसको सीखता हुआ निकले। आगरा में यदि कोई होगा तो टूरिस्ट ट्रेड आगरा का एक सेंटर है, बहुत बड़ा सेंटर है टूरिस्ट ट्रेड का आगरा, तो वो टूरिस्ट ट्रेड्स के वेटर से लेकर ऊपर होटल मैनेजमेंट तक और जो भी विधाएँ हैं इसकी, उन सबको सिखाने वाले कोर्स चलेंगे, जिससे वहाँ का छात्र जब उसको करके निकलेगा तो वहाँ से जुड़ेगा। और नई नई रिसर्च होंगी वहाँ पर। विदेशों में जितने भी विद्यालय विश्वविद्यालय हैं, जहाँ उत्तर प्रदेश का छात्र पढ़ने जाता था स्पेशल कोर्स के लिए, तो जो संसाधन युक्त होते तो चले जाते थे, लेकिन जो संसाधन युक्त नहीं थे वो मन मार के रह जाते थे, भले ही उनमें प्रतिभा हो। अब उत्तर प्रदेश के विश्वविद्यालयों में भी उन लोगों को आमंत्रित किया जाएगा जो ऐसे विश्वविद्यालय हैं जहाँ पे छात्र जाते हैं, वो अपनी फैकल्टी यहाँ खोलें, यहाँ चलाएं, यहाँ के विश्वविद्यालय को उन, में उनको सुविधाएं दी जाएंगी, जिससे उत्तर प्रदेश शिक्षा का हब बन सके। आज उत्तर प्रदेश शिक्षा का हब बनता जा रहा है। उत्तर प्रदेश में ग्रेडिंग इस समय पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा ग्रेडिंग वाले विश्वविद्यालय हैं। पिछले दो साल में योगी जी की सरकार की ये बहुत बड़ी then है।
परीक्षा लीक एक बहुत बड़ा पूरे हिंदुस्तान में सवाल खड़ा कर रहा है। अभी हाल ही में नीट को लेकर धांधली हुआ, इसके पहले यूपीपी का हुआ, हालांकि उसके लिए सीएम योगी आदित्यनाथ ने बता दिया था कि छः महीने के अंदर होगा, लेकिन उसके बावजूद भी जो बच्चे परीक्षा दे रहे हैं उनके मन में ये सवाल खड़ा हो जा रहा है कि पहली बार जब हमने परीक्षा दिया, पेपर लीक हो गया, हमें उम्मीद था कि हम उत्तीर्ण हो जाएंगे, लेकिन सेकंड टाइम क्या पता हम फेल हो जाएं। इसको कैसे सही किया जाए सर? पेपर लीक बहुत बड़ा सवाल है, बच्चे सुसाइड तक कर ले रहे हैं सर।
देखिए, पिछले दौरान योगी जी की सरकार से पहले जो सरकारें थीं, किसी भी देश का इससे बड़ा दुर्भाग्य हो नहीं सकता। और मैं तो युवा वर्ग से भी कहूँगा कि छोटे प्रलोभन में ना फंसा करें। जो ये कहा करते थे कि हम आप, आप हमको वोट दीजिए, हम आपको नकल का अधिकार देंगे, ये दुर्भाग्य उत्तर प्रदेश का रहा। योगी जी ने आकर उसे संभाला है। और पिछले समय पेपर लीक होना एक उद्योग था, अब यूनिवर्सिटी लेवल पर पेपर पेपर लीक होने की घटनाएं नगण्य हो चुकी हैं, नकल बहुत कम हो चुकी है। इस तरीके से शिक्षा का स्तर भी सुधर रहा है और उसको अच्छे ओर ले जाने के प्रयास भी हो रहे हैं। जहाँ तक और लीक, पेपर लीक का सवाल है, इसमें अब इतना अंतर आ गया पिछली सरकार और इस सरकार में, यदि कहीं पेपर लीक होता है तो दोषी बख्शा नहीं जाता। पिछली बार राजनीतिक संरक्षण प्राप्त कर, प्राप्त करते थे वो लोग और इसलिए बचे रहते थे। तो अब धीरे धीरे सुधार होगा। बरसों की लगी हुई जंग हट रही है, नए आयाम आ रहे हैं शिक्षा में। शिक्षा शिक्षा और चिकित्सा, पढ़ाई और दवाई, ये आम व्यक्ति की बहुत बड़ी आवश्यकता है। इस आवश्यकता की ओर माननीय योगी जी का पूरा ध्यान है, योगी जी सरकार का ध्यान है। हर जिले में अस्पताल हो, हर जिले में एक विश्वविद्यालय हो, इस ओर कदम बढ़ रहे हैं।
तो ये थे हमारे साथ मंत्री yogendra_upadhyay जी, जिन्होंने साफ साफ शब्दों में बताया कि शिक्षा को लेकर उत्तर प्रदेश क्या कुछ प्लानिंग कर रहा है। रहा बात पिछड़े जिलों में जो विश्वविद्यालय खोल।